बॉलीवुड एक्टर टाइगर श्रॉफ की फिल्म बागी दो को काफी सफलता मिली थी हाल ही में अब बागी तीम को लेकर भी अनॉंस्मेंट हो चुकी है दरसल फेस्बुक पर फिल्म का फर्स्ट लुक जारी करते हुए इसकी रिलीज डेट के बारे में दर्शकों को जानकारी दी गई है बागी तीम की रिलीज डेट 6 मार्च 2020 है खबरों की माने तो बागी तीम का निर्देशन भी एहमद खान ही करने जा रहे हैं और टाइगर श्राफ ही फिल्म का हिस्सा होंगे हाला की फिल्म में टाइगर के ओपोजिट एक फ्रेस कॉन होंगी इस बात की अभी कोई जानकारी नहीं है बताया जा रहा है कि बागी तीम की शुटिंग दिसंबर 2018 सेकंड ही शुरू होने वाली है फिल्हाल फिल्म में टाइगर की हीरोईन के लिए सारा अली खान का नाम सामने आ रहा है कि लेकिन अभी तक कुछ कंफर्म नहीं हो पाया है बागी और बागी दो के मामले बागी तीम में जबर्दस्त एक्षिन देखने को मिलेगा इसके लिए टाइगर स्पेशल ट्रेनिंग भी ले रहे हैं वर्प्रेंट की बात करें तो टाइगर करन जोहर की फिल्म स्टुडेंट आफ दा यर्दो को लेकर चर्चा में है